नमस्कार। Honourable Chief Minister of Andhra Pradesh Shri Y S Jagan Mohan Reddy ji, Honourable Minister for Animal Husbandry Doctor Appala Raju ji, Honourable बाकी जो मिनिस्टर प्रेजेंट है, एम एल ए हैं, मैडम श्रीमती पूनम जी, हमारे A P D C के जो मैनेजिंग डायरेक्टर श्री बाबू जी, बाकी जो वेस्ट गोदावरी से कलेक्टर्स हैं और सब जो वेस्ट गोदावरी से इतनी महिला ग्रामीण जो कोऑपरेटिव से जुड़ने के लिए बैठी है और उत्सुक है सुनने के लिए, आदरणीय चीफ लोगों को भी। सबसे पहले मैं कहूंगा कि आंध्र प्रदेश की स्पेशली जो ग्रामीण आंध्र प्रदेश बहुत लकी है, क्योंकि आपके चीफ मिनिस्टर साहब ने ग्रामीण आंध्र प्रदेश को अर्थव्यवस्था को सही पहचाना है और उसमें पशुपालन और डेयरी का सहयोग। मेरे ख्याल से उनको ये तभी ज्ञान हुआ होगा जब जो तीन सौ इकतालीस दिन उन्होंने पद यात्रा की और छोटे छोटे लोगों से मिले और देखा कि जो डेयरी फार्मर्स की क्या पोजीशन, और यही एक जो रोजगार का और लाइवलीहुड का साधन है जो ग्रामीण ला सकता है, उत्थान ला सकता है और उनको सेल्फ रिलायंट बन सकता है। अगर मैं आंध्र प्रदेश में डेयरी या मिल्क के पोटेंशियलिटी की बात करूं, आपको जैसे ज्ञान ही होगा कि भारत में सबसे ज्यादा दूध का उत्पादन होता है उत्तर प्रदेश, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद मध्य प्रदेश और चौथे नंबर पे आंध्र प्रदेश आता है, पांचवें नंबर पे गुजरात आता है। आंध्र प्रदेश में हर रोज चार करोड़ बारह लाख लीटर दूध का उत्पादन होता है। अगर देखा जाए तो इसकी वैल्यू साठ हजार करोड़ प्रति वर्ष है। इतना बड़ा और कोई क्रॉप नहीं और कोई उत्पाद नहीं कृषि का जितना कि बड़ा दूध है। तो दूध ही ऐसी चीज है कि जिसमें आप, क्योंकि मार्केट भी है और अगर आप उत्पादन बढ़ाते हैं और किसान को, पशुपालक को सही प्राइस देते हैं तो वो और भी उसका कर सकता है। मुझे बड़ी खुशी हुई कि ऑनरेबल सीएम ने खुद इंटरेस्ट लिया, पर्सनली इंटरेस्ट लिया और हमारे से काफी उनके ऑफिस में श्री प्रवीण जी ने भी, मैडम ने भी, पूनम जी ने भी फॉलोअप करके हमारे को काफी मोटिवेट किया कि हम आंध्र प्रदेश में आए और किसानों के साथ मिलके, गवर्नमेंट के साथ मिलके Amul का जो लाभ गुजरात के किसानों को मिलता है वो आंध्र प्रदेश के किसानों को भी दे। आपको जैसे मालूम होगा, Amul भारत की सबसे बड़ी फूड कंपनी है, पचास हजार करोड़ का टर्नओवर है, पर इसकी मालिकी किसानों की है, कोई प्राइवेट एंटरप्राइज, कोई मल्टीनेशनल नहीं है। और Amul का मॉडल बहुत सिंपल है, हर गांव में कोऑपरेटिव सोसाइटी बनेगी, उस कोऑपरेटिव सोसाइटी को वहीं के लोग चलाते हैं और जो दूध किसानों से ले जाता है उसकी क्वालिटी और quantity dairy farmer के सामने इलेक्ट्रॉनिकली चेक होती है, उसको पता चलता था कि ये पेमेंट मेरे अकाउंट में जा रहा है। ऑलरेडी हमने आंध्र प्रदेश की सरकार से मिलके हमने तकरीबन तकरीबन जो इस वक्त हमने टोटल डिस्ट्रिक्ट्स किए हैं, दस डिस्ट्रिक्ट के करीब हमने साबर और कैरा का मिलके किया है। साबरकांठा जो आज वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट करने जा रहा है, ऑलरेडी आंध्रा में हमारा पाँच सौ बीस गांव में मिल्क प्रोक्योरमेंट स्टार्ट हो गया है, उसका प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गया है। और वेस्ट गोदावरी जो मुझे पता चला है, जो मेरे टीम ने बहुत बड़ा डिस्ट्रिक्ट, बढ़िया डिस्ट्रिक्ट है, वहां की जो भैंस है गोदावरी बैलो, उसका जो उत्पादन होता है वो जो अभी भारत की सबसे अच्छी ब्रीड मानी जाती है बफेलो मुर्रा, उसके बराबर है। तो अगर उसका सही सही फीडिंग हो तो डेफिनेटली हम इसके में कर सकते हैं। मैं एक और बताऊंगा, देखिए Amul आया है मार्केट में, चाहे अगर Amul या सरकार कोई भी सहकारी संस्था जिसकी मालकी किसानों की होती है, अगर दस परसेंट भी दूध ले ले तो नब्बे परसेंट लोगों को भाव अच्छा देना पड़ता है, कंपटीशन मार्केट में आता है और एक मार्केट लेवल तय होता है। तो मैं यही आंध्र प्रदेश के डेयरी फार्म और खास करके महिलाओं को बताना चाहूंगी कि Amul जो किसानों की संस्था है, अपनी पूरी नॉलेज, अपना जो भी प्रोजेक्ट का एक्सपीरियंस है, अपना सिस्टम आपको शेयर करेगा। और हम भी चाहेंगे कि आंध्र प्रदेश में भी जो दूध का व्यापार है किसानों के हाथ में रह के आगे बने और एक एक आज जो जितना भी दूध का स्तर कम से कम पचास परसेंट तक दूध का उत्पादन किसानों के हाथ में। धन्यवाद। मैं अंत में फिर धन्यवाद कहूंगा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब का और A P D D C और बाकी सब अधिकारियों को जो पूरा सहयोग दे रहे हैं इसको प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए। धन्यवाद सर।